नमस्कार। तो मैं इस समय नागपुर में हूँ और I am here for some meetings with Nagpur medical colleges both government और जैसा कि हम जानते हैं कि नागपुर में दो फेमस डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, दत्ता माघे और जेएलएन दत्ता माघे। तो उसके लिए मैं नागपुर आया हुआ था और ये मेरा पीछे आप देख सकते हो रूम है। I am sitting in a Le Meridien room. Anyway, so ये देखिए फाइनली आ गया है जिसका हमें इंतज़ार था और इंफॉर्मेशन आ गई है कि क्या होने वाला है नीट का। तो देखिए पहला पैराग्राफ किसी काम का नहीं है। सत्रह जुलाई को हम सभी जानते हैं पेपर हुआ था और वो कहते हैं कि तीस अगस्त, मतलब और अभी सात दिन बाद, which is very surprising, answer key challenge और क्वेश्चन चैलेंज दोनों आएगा। तो देखिए जब आपको आंसर शीट मिलती है और आपको लगता है कि जो आपको आंसर की इन्होंने डाली है वो ठीक नहीं है, you want to challenge answer of a particular question, तो टू हंड्रेड रुपीज़ दे के आप कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि आपकी ओएमआर शीट में कुछ गड़बड़ है जो आपने भरी थी, तो भी आप चैलेंज कर सकते हैं। तो ये तीस अगस्त को जैसे ये लोग दे देंगे आंसर की, उसके बाद से लेके अगले तीन चार दिन का समय देंगे, क्योंकि फाइनली ये रिजल्ट सात सितंबर को आ जाएगा। अब सेवन सितंबर को मुझे समझ नहीं आ रहा भाई, सत्रह जुलाई का पेपर हुआ तो पचास दिन के बाद, यूजुअली ये काम कोविड से पहले तीस दिन में हो जाता था, एग्जैक्ट थर्टी डेज में रिजल्ट आ जाता था। तो we have lost another twenty days और I really don't know, last year तो समझ में आता है छत्तीस सौ केस चल रहे थे, इस बार तो कोई केस नहीं चल रहा, बट फिर भी बीस दिन के लिए लेट कर दिया गया है। और सात सितंबर को अगर रिजल्ट आ जाएगा, मैं बहुत जल्दी मान के चलूँ कि भाई सब कुछ जल्दी जल्दी हो जाए, तो भी एमसीसी राउंड वन पंद्रह सितंबर सोलह सितंबर को स्टार्ट होगा। तो वही हम जो मान के चल रहे हैं, सितंबर नवंबर एंड तो मिनिमम है ही है ही। सो नवंबर एंड तक काउंसलिंग चलेगी चलेगी, फर्स्ट दिसंबर से we can imagine college start होंगे, अगर अब सब कुछ इसके बाद समय से चला तो, वरना जितना लेट होगा वो दिसंबर भी खिंचता चला जाएगा and we will go to January also. और पता नहीं क्यों, क्योंकि ये बीस दिन भी फालतू में लगा रहे हैं। इसके अलावा कुछ भी नहीं है। हम सभी जानते हैं कि जो बच्चे ओ एम आर शीट अपलोड करते हैं वो हमें मिल जाती है, तो वो हमें मिल ही जाएगी। ठीक है, सो बस छोटा सा अपडेट है। Best wishes, best of luck, bye bye.